दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को जमानत मिली है, लेकिन बीजेपी हमलावर है। हमारे साथ राघव चड्ढा साहब हैं, आम आदमी पार्टी के सांसद और वरिष्ठ नेता। चड्ढा साहब, जिस तरह से बीजेपी ता, ताबड़तोड़ निशाना साध रही है, क्योंकि भ्रष्ट है इसलिए कंडीशनल जमानत मिली है। पहले बेल वाले सीएम थे, पहले जेल वाले सीएम थे, अब बेल वाले सीएम है।
देखिए, बीजेपी की आज खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली स्थिति हो गई है। आज मुझे लगता है कि माननीय Supreme Court के जजमेंट से साफ हो गया है कि संविधान से ऊपर कोई नहीं है और न्याय के सबसे बड़े मंदिर ने Arvind Kejriwal जी को सलाखों के पीछे फौरन आज़ाद करने का जो हुक्म सुनाया है, उससे मुझे लगता है कि केवल दिल्ली में ही नहीं देश भर में एक खुशी की लहर दौड़ गई। Arvind Kejriwal सिर्फ एक नाम नहीं, एक ब्रांड है, एक नई प्रकार की ईमानदार राजनीति का ब्रांड, एक ऐसा ब्रांड जिनकी राजनीति को देखते हुए लाखों लोग जो गैर राजनीतिक थे, जिनका राजनीति में कोई दिलचस्पी नहीं थी, उन लोगों ने भी राजनीति में आना सही समझा देश सेवा करने के लिए। और मुझे लगता है कहीं ना कहीं आज Arvind Kejriwal जी के जो आज जो फैसला आया है उससे ये बात साबित हो जाती है कि संविधान से ऊपर कोई नहीं है। अब ये राजनीतिक बयान तो बीजेपी और अन्य राजनीतिक दल देते रहेंगे, लेकिन जो राहत आज Supreme Court ने दी है वो ये साफ करता है कि बहुत लंबे समय तक आप झूठ के सहारे सच को कैद नहीं कर सकते। और दिल्ली की आज हर माँ खुशी मना रही है जैसे उनका खुद का बेटा कई महीनों की छुट्टी के बाद या कैद के बाद वापस लौट रहा हो या छह महीने के संघर्ष के बाद लौट लौट रहा हो।
पर चड्ढा साहब, अगर आप देखें तो जो कोर्ट दो जजों की बेंच थी, उनमें भी आपस में मतभेद था। एक ने कहा कि गिरफ्तारी सही नहीं है, एक ने गिरफ्तारी को सही ठहराया। तो इस बात को लेकर भी कहीं ना कहीं आपको लगता है कि जो बीजेपी कह रही है उसको और बल मिलता है, क्योंकि यहाँ पे एक एक मत से फैसला नहीं हुआ।
देखिए, बेल देना, उन्हें राहत देना और उन्हें सलाखों के पीछे से फौरन रिहा करना का जो फैसला है वो तो दोनों जजों ने दिया, वो तो उस पे तो पूरे बेंच की सहमति है। अब बाकी जो फाइन प्रिंट है वो जब जजमेंट आएगा, जब हम उसे पूरे तौर पे पढ़ेंगे, अपने वकीलों के साथ बैठेंगे, तो उस समय उस पर विचार विमर्श करके बयान देना मुझे लगता है उचित होगा। लेकिन मोटे-मोटे तौर पे इस पूरे मुकदमे में सभी लोगों को ऑनरेबल Supreme Court ने बेल दे दी, मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी को बेल दे दी, यहाँ तक कि एक ऑनरेबल जज ने तो CBI के कार्यशैली पर भी काफी गंभीर सवाल खड़े किए हैं। तो मुझे लगता है मोटे-मोटे तौर पर आज हमारे लिए बहुत खुशी का दिन है, आम आदमी पार्टी के हर कार्यकर्ता के लिए, हर वर्कर के लिए। और ये पार्टी एक परिवार है और आज Arvind Kejriwal जी के बाहर आने से परिवार मजबूत होगा, पार्टी मजबूत होगी और आने वालों जो चुनाव हैं उसकी कमान Arvind Kejriwal जी संभालेंगे।
मैं चुनावों पर आऊंगी, पर एक छोटा सा सवाल, जो आपने केज्ड पैरेट वाली बात की, यूपीए के दौर में भी इस तरह की टिप्पणी कोर्ट से आई थी कि एक केज्ड पैरेट की तरह CBI को बिहेव नहीं करना चाहिए। आज भी बोला कि सीजर की वाइफ की तरह अबव सस्पेशन होना चाहिए, कोई शक शुबा नहीं होना चाहिए, CBI को जो है मनमाने ढंग से काम नहीं करना चाहिए। तो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि CBI जिस तरह से इस पूरे मामले में जो CBI का रवैया था उसको भी एक फटकार लगाई है?
देखिए, वो तो साफ तौर पे Supreme Court ने बोला ही है, जांच एजेंसियों को लेकर कई गंभीर सवाल खड़े किए हैं, उनकी छवि को लेकर, उनकी कार्यशैली को लेकर, और किस प्रकार से राजनीति you know राजनीति से प्रेरित होकर ये गिरफ्तारियां होती हैं, मुकदमे दर्ज होते हैं, इन सारी चीज़ों को लेकर Supreme Court ने आज बहुत गंभीर सवाल खड़े किए हैं। और मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इन एजेंसीज को भी अपने अंदर झांक कर देखना होगा, अपनी कार्यशैली को समझना होगा। और मोटे-मोटे तौर पर यह भी Supreme Court ने साफ कर दिया कि भाई ले देकर संविधान सबसे बड़ा है, न्याय के सबसे बड़े मंदिर ने आज हमारे नेता Arvind Kejriwal जी को बेल दिया। मुझे लगता है कि एक बेहद खुशी का लम्हा है हम सबके लिए और बस परमात्मा से यही प्रार्थना है कि केजरीवाल जी स्वस्थ रहें और आएं और पार्टी की कमान संभालें।
आने वाले चुनावों का जिक्र हो रहा है, हरियाणा में है चुनाव और आगे आने वाले वक्त में जम्मू कश्मीर में भी, महाराष्ट्र, झारखंड, तो हरियाणा में आपको लगता है इसका असर नजर आएगा? आप लोग सभी सीटों पर जा रहे हैं और
देखिए देखिए, आम आदमी पार्टी के सारे जितने भी चुनाव हैं, दिल्ली चुनाव हो, पंजाब चुनाव हो, गुजरात हो, सारे चुनाव, राष्ट्रीय चुनाव हो, सबकी कमान Arvind Kejriwal जी संभालते हैं और उनके आने से ज़रूर हमारी जो हरियाणा की इकाई है उसको बल मिलेगा और हरियाणा का चुनाव Arvind Kejriwal जी उसकी कमान संभालेंगे और पूरी मजबूती से उसमें शिरकत लेंगे।
ढोल नगाड़े और मुस्कुर, मुस्कुराहट जो है खूब नजर आ रही है आम आदमी पार्टी के।
जाहिर सी बात है, आज हमारे नेता रिहा हो रहे हैं छः महीने के लंबे संघर्ष के बाद। आज तमाम पार्टी के कार्यकर्ता, वर्कर्स तिहाड़ जेल जा रहे हैं अपने नेता को रिसीव करने और उसके बाद फिर मुख्यमंत्री निवास भी जाएंगे, उनसे भेंट करेंगे, उनसे मुलाकात करेंगे। बहुत लंबा अरसा हो गया उनसे मिले हुए, उन्हें देखे हुए, उनकी आवाज़ सुने हुए। मुझे लगता है कि आज हम सबके लिए it's it's a very emotional moment for all of us.
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। राघव चड्ढा यहाँ पे ये कहते हुए कि एक बहुत भावुक लम्हा है, ना सिर्फ नेताओं के लिए बल्कि आम आदमी पार्टी के हर एक कार्यकर्ता के लिए, और इसलिए आज जश्न में सभी कार्यकर्ता सड़कों पर नजर आएंगे। कैमरा पर्सन कृपाल सिंह के साथ मौसमी सिंह, दिल्ली, आज तक।